यूपी के लखीमपुर में गन्ना समीती के चुनाव के दौरान भाजपा विधायक मंजूत्यागी की गजब की दबंगई दिखाई दी यहां गन्ना समीती के चुनाव में तमाम लोगों ने अपना परचा दाखिल किया था अफसर नामांकन परचे चेक कर रहे थे तभी भाजपा विधायक मंजूत्यागी की एंट्री होती है और मैडम मेज पर रखे सारे परचे लेकर तेज कदमों से निकल जाती है मंजूत्यागी की इस हरकत पर अफसर कुछ भी समझ नहीं पाते हैं कि आखिर हुआ क्या है शायद ये नया तरीका है चुनाव जीतने का न बहस न बुद्धे बस परचे लूट लो विधायक जीने SDM के सामने ऐसा किया जैसे ये उनका रोज का काम हो और तो और बगल में अधिकारी भी खड़े थे SDM साहब भी कुर्सी पर बैठे थे और ये सब देखते रहे मानो कोई फर्क ही ना पड़ रहा हो आप इस वाइरल वीडियो को गौर से देखिए सामने कुर्सी पर बैठे हैं SDM साहब नाम है अश्विनी सिंग वीडियो में SDM साहब पर्चा गिन ही रहे होते हैं कि एक शक्स उनसे वो पर्चे लेने की कोशिश करता है लेकिन SDM साहब उनको मना कर देते हैं इतने में सामने से एक महिला कहाथ इतनी रफ्तार से आता है कि माइकल शुमाकर और लुइस हमिल्टन जैसे रफ्तार के सौदागर भी शर्मा जाएं महिला कहाथ सामने आते ही पहले तो वे SDM के हाथों से पर्चा चीनती हैं और जट से उसे पीछे खड़े साथी को पकड़ा देती हैं इसके बाद मैडम टेबल पर जो पर्चे रखे थे उन्हें भी उठा कर फुर्रो जाती हैं और ये सब इतनी जल्दी हुआ कि सब बस देखते रह गए सबसे पहले आपको इन मैडम का पर्चा देते हैं वीडियो में SDM के सामने दबंगई करने वाली ये महिला कोई आम नहीं बलकि लखीम पुर्जिले की स्रीनगर सीट से BJP विधायक मंजू त्यागी हैं अब जब जन पृतिनी धी ये ऐसी हरकते करेंगे तो आम जनता और इनके समर्थक इनसे क्या सीखेंगे वहीं जब वीडियो वाइरल हुआ तो विधायक मैडम से पूछा गया कि आखिर उन्होंने ऐसा क्यूं किया तो मैडम ने पर्चा छीनने से इनकार कर दिया मंजू त्यागी का कहना है कि मुझे गड़बड़ी की सूसना मिली थी तो कक्ष के अंदर गई थी मैंने कोई पर्चा न छीना न फाड़ा है वहीं मैडम का वीडियो वाइरल होने के बाद विपक्षी पार्टियों ने बीजेपी को आड़े हाथों ले लिया है मामले में उचित कारवाई हो निश्पक्ष चुनाव सुनिश्चित किया जाए दूसरी और भोजपूरी गायका नेहा सिंग राठोर ने भी इस घटना पर तंज कसा और कहा कि बीजेपी की विधायक मंजूतियागी ने SDM के सामने विपक्षी उम्मीद्वारु के पर्चे लूट किये उन्होंने बहादुरी लखीमपूर में सहकारी समिते के चुनाव के दौरान की अधिकारी मूँ देखते रहे और कर ही क्या सकते थे बदादी की लखीमपूर खीरी जिले में गुरुवार को चार सहकारी समितियों पर संचालक पद के लिए नामंकन होना था सुबह से ही गहमा गहमी का महौल था फूल बहर साधन सहकारी समिते में दोपहर के बाद परचा खरीदने को लेकर बखेडा खड़ा हो गया फूल बहर में समिती चुनाव के परचा खरीदने और नामंकन दाखिल करने के लिए सपा और भाजपा के नेता वो समर्थक जमा हुए थे सपा की ओर से पूर विधायक रामसरन विनेतिवारी पूर विजिला ध्यक्ष अनुराग पटेल मौजूद थे आरो के आने के बाद नामंकन परचा खरीदने के प्रक्रिया शुरू हुई इस बीच श्रीनगर सीट से बीजेपी विधायक मंजूति आगी आ गई उनके साथ तमाम समर्थक भी थे ये नामंकन को लेकर दोनों पक्षों में विवाद होने लगा इसके बाद समिति के अंदर जाने और नामंकन पत्रों के जल्द वितरन करने की मांगकर हंगामा शुरू हो गया इसी दोरान पुलिस से धक्का मुक्की भी हुई पुलिस ने सभी कार करता हूँ और लोगों को परिसर में 200 मीटर दूर रहने को कहा था लेकिन विधाय के कारनामे का वीडियो अब सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है NBT Online के रिपोर्ट